Hello friends, welcome to Sandipani Educational Academy.
आज हम स्टडी करेंगे स्टैंडर्ड फिफ्थ का social studies lesson number eleven transport and communication. Transport और कम्युनिकेशन में जो हम क्वेश्चन आंसर देख रहे थे, हमने लास्ट लेक्चर में क्वेश्चन फाइव फाइव का answer the following question briefly में ए बी सी तक देखा था, सी तक। नाउ आज स्टार्ट करेंगे डी। डी का क्वेश्चन क्या है? What is the advantage of mobile phone? Mobile phone का एडवांटेज क्या है वो हमें लिखना है। वो आपकी लैंग्वेज में भी लिख सकते हो और ऐसे भी लिख सकते हैं कि the the advantage of mobile phone is the mobile और a cellular phone have a become a very popular means of communication today. यानी कि नावाडेज को पॉपुलर कम्युनिकेशन है, कम्युनिकेशन के लिए यूज़ किया जाता है मोबाइल फ़ोन का। We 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 can also send the send and receive the S M S through our mobile phone. यानी कि मोबाइल फ़ोन के थ्रू हम एस एम एन को एस एम एस को सेंड कर, कर, सक, कर सकते हैं और रिसीव कर सकते हैं। इस तरह से मोबाइल फ़ोन से हम कम्युनिकेशन कर सकते हैं। ये मेन एडवांटेज है। क्या है? The advantage of a mobile phone is mobile and cellular phone have become a very popular means of communication today. We can also send and receive SMS through our mobile phone. यानी कि आप, आप, आप अपने फ़ोन में एसएमएस को सेंड और रिसीव कर सकते हैं। इस तरह से दूसरे से हम एसएमएस के थ्रू कम्युनिकेशन भी कर सकते हैं। नाउ ई ई क्या है? Why the computer called the fastest means of communication. Computer को फास्टेस्ट मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन क्यों कह, कहा जाता है? The the answer है internet is the global computer network. By accessing the internet one can send email through the computer to any parts of world within a second. यानी कि कंप्यूटर में जो ईमेल आता है उसके ईमेल ईमेल जो है कंप्यूटर में जो ईमेल आता है उसके इंटरनेट के थ्रू हम वो, वो वर्ल्ड ना वर्ल्ड वर्ल्ड ना कोई भी बात में हम विद इन अ सेकंड उसे ईमेल के थ्रू हम उसे जो भी इंफॉर्मेशन है वो पहुंचा सकते हैं। यानी कि कंप्यूटर इसलिए फास्टेस्ट क्यों है? तो ईमेल जो है कंप्यूटर से में जो ईमेल होता है उससे क्या होता है कि computer email through the computer to any parts of a world within a second. Within a second में वर्ल्ड ना ગમે તે पार्ट्स में हम ईमेल को सेंड कर सकते हैं। That's why the computer called the fastest means of communication. यानी कि इन क्या है? Internet is the global computer network. By accessing in the internet one can be sent the email through the computer to the part of the world within a second. Mm.
That's why a computer called the fastest means of communication. Now F क्या है? What is the effect of mobile and computer in in your life? Mobile और कंप्यूटर ની इफेक्ट इफेक्ट क्या है हमारी लाइफ में वो है, वो अपने आप से भी लिख सकते हैं और ऐसे भी लिख सकते हैं। इफेक्ट, अच्छी इफेक्ट भी लिख सकते हैं और बैड इफेक्ट भी लिख सकते हैं। The most effect is the mobile and computer in your life is communicate with any people any part of the world, यानी कि हम वर्ल्ड के किसी भी पार्ट में किसी भी पीपल से हम कम्युनिकेट कर सकते हैं। We use the mobile and computer send email, S M S etcetera to any part of the world within a second, यानी कि जो एसएमएस भेजना है, जो भी मैसेज भेजना है, ईमेल ईमेल भेजना है, को किसी भी इंफॉर्मेशन भेजनी है तो विद इन अ सेकेंड में मोबाइल फ़ोन के थ्रू या कंप्यूटर के थ्रू हम उसे भेज सकते हैं। हम्म, तो ये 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 हुई हमारी इफेक्ट के की क्या है। The most effect of a mobile and computer in your life is communicate with any people any parts of the world. We world we use the mobile and computer send send the email, SMS etcetera to any parts of world within a second, यानी कि विद इन अ सेकंड में पार्ट वर्ल्ड वर्ल्ड ना किसी भी पार्ट किसी भी कोने में वर्ल्ड के किसी भी कोने में हम एसएमएस और ईमेल को भेज सकते हैं कुछ ही सेकंड में। यहाँ पे हमारा ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन चैप्टर ख़त्म हुआ। किस कुछ भी क्वेरी हो तो पूछ लेना। Now start करेंगे चैप्टर नंबर ट्वेल्व, नेम है मुंबई। मुंबई जो कि the commercial capital of India है। ऐसा क्यों कहा जाता है कमर्शियल कैपिटल ऑफ इंडिया? क्योंकि यहाँ मुंबई सबसे रिचेस्ट सिटी है इंडिया की। यहाँ पे बहुत मेजर और इम्पोर्टेंट इंडस्ट्रीज है। उस मुंबई का हम मुंबई सब सबसे पॉपुलर सिटी है। यहाँ पे सबसे ज्यादा बस्ती है। पॉपुलर मीन्स बस्ती। मुंबई को अलग अलग लोग अलग अलग नाम से बुलाते हैं। ये वो मुंबई अब कई लोग अपने आप अपने तरह के नाम से बुलाते हैं, जैसे कि financial capital of India, the city of dream, that city that never never sleep.
Gateway of India, Bollywood of India, seven of Iceland and वो लोग अपने अपने तरह के अलग अलग नाम से मुंबई को बुलाते हैं। Let's start about location. Mumbai कहाँ पे है लोकेशन उसका? मुंबई का लोकेशन, मुंबई यहाँ पे इंडिया का मैप दिखाया गया है। यहाँ पे महाराष्ट्र, महाराष्ट्र स्टेट ऑफ महाराष्ट्र में मुंबई है। मुंबई कहाँ पे है? तो इंडिया का स्टेट महाराष्ट्र में मुंबई है। Mumbai, Mumbai is the capital of a state, capital of a state of Maharashtra, यानी मुंबई महाराष्ट्र राज्य की राजधानी है। मुंबई कहाँ की राजधानी है? तो महाराष्ट्र राज्य की, स्टेट ऑफ महाराष्ट्र की राजधानी है। It is the it is situated on west coast of a India, that is the Konkan coast, coast along a Arabian Sea, यानी कि ये भारत के पश्चिम तट पे अर्थात अरब सागर के किनारे कोंकण तट पे स्थित है। मुंबई कहाँ पे स्थित है? तो west coast of India, that is Konkan coast of Arabian Sea, यानी कि अरेबियन सागर के कोंकण कोस्ट, कोंकण तट पे स्थित है। As it is a cluster of seven island, it is the known as Iceland city. जैसे कि यहाँ पे सेवन, सात द्वीपों का एक समूह है, इसे एक द्वीप शहर, द्वीप शहर के रूप में भी जाना सक-, सकता है। यहाँ पे एक, यहाँ पे क्लस्टर यानी कि ग्रुप, सेवन आइसलैंड का ग्रुप है मुंबई में। यहाँ पे सेवन आइसलैंड का ग्रुप है। It is known as the island city. ये मुंबई का अनदर नेम कौन सा है? आइसलैंड सिटी से भी जाना सक-, जाना जाता है। It is the second most populous metro, metropolitan city of India. Metropolitan यानी कि महासागर। It is the second most populous of metropolitan city of India. Mumbai यहाँ, यह भारत, मुंबई भारत का दूसरा सबसे अधिक, अधिक बस्ती वाला महा-, महानगरी शहर है। ए, मुंबई महा-, मुंबई इंडिया का सबसे अधिक, अधिक पॉपुलेशन वाला शहर है। All the important government office of a Maharashtra are located in the state of capital Mumbai. Capital यानी कि राजधानी। ये all the important government office यानी कि ब-, यानी कि यह यानी कि इंडिया की सभी इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट ऑफिस महाराष्ट्र राज्य की, महाराष्ट्र राज्य की मुंबई नग, महाराष्ट्र राज्य की राजधानी मुंबई नगरी में स्थित है, स्थापित है। तो यानी कि इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट ऑफिस महाराष्ट्र राज्य की राजधानी मुंबई में, मुंबई में स्थित है। All the important government office of Maharashtra located in the state, state capital Mumbai. Now history. The history of this beautiful city goes back to the seven ice, ice, Iceland name है क्लो, Colaba, Majgaon, Mahim, Parel, Bombay Island, Worli and Old Woman, Women's Island. It इस ब्यूटीफुल सिटी का इतिहास का है सेवन आइसलैंड पे, का इतिहास सेवन आइसलैंड है। वो नेम है क्लोबा, क्लो, क्लो, Colaba, Majgaon, Mahim, Parel, Mumbai Island, Worli and Old Women's Island. These seven island were the part of Kingdom Ashoka, the famous Buddhist Empire of India. यानी कि ये सात द्वीप भारत के प्रसिद्ध बौद्ध सम्राट अशोक के राज्य का एक हिस्सा थे। बौद्ध जो प्रसिद्ध पुराने जमाने में जो प्रसिद्ध, प्रसिद्ध प्रसिद्ध बौद्ध सम्राट अशोका था, उसके, इसके शहर का एक पार्ट है ये seven island. Following, following his death the Silhara, Silhara dynasty ruled until the kingdom of Gujarat took over the island, uh, and ruled till 1543. सम्राट अशोक की मृत्यु के बाद सिलहरा, सिलहरा राजवंश ने तब तक शासन किया जब तक गुजरात राज्य ने द्वीपों पर कब्जा नहीं किया और किस कब तक, कब तक शासन किया तो 1543 तक शासन किया। जब अशोक के, अशोक सम्राट की डेथ हुई तब सिलहरा, सिलहरा राजवंश के तब तक शासन किया जब तक गुजरात, गुजरात राज्य द्वीप का कब्जा नहीं हुआ। Later the city was ruled by the Portuguese. Later the city, city was ruled by a Portuguese.
Vasco da Gama was a Portuguese sailor whose name this city Bombay Baya means meaning है गुड बाय, यानी कि बॉम्बे पोर्टुगीज के लेटर जो भी जो भी सिलसिला राजवंश के बाद पोर्टुगीज का शासन था। Later then the city Mumbai city में पोर्टुगीज का शासन था। वास्को डी गामा के एक एक पोर्टुगीज पोर्टुगीज नाविक नाविक ना, नागरिक ने उसका नेम बॉम्बे बाया रखा, जिसका मीनिंग होता है जिसका मीनिंग होता है good bye. Later the British took over from a Portuguese. Portuguese के बाद अंग्रेजों का शासन था। This British this British British East India Company had its headquarter in Mumbai. Headquarter का मीनिंग कहता है मुख्यालय। जहाँ ब्रिटिश ब्रिटिश ईस्ट इंडिया की कंपनी थी उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे था? तो मुंबई में था। The English change the Portuguese name Bombay, यानी कि अंग्रेजियों ने उस पोर्टुगीज का नाम बॉम्बे बाया चेंज करके क्या रखा? Bombay. In nineteen in 1996 the city was rename Mumbai, यानी कि इन 1996 ईयर 1996 में मुंबई बॉम्बे का नाम क्या पड़ा? मुंबई। तो अंग्रेजों ने चेंज करके बॉम्बे रखा। बॉम्बे बाया में से पोर्टुगीज ने क्या नाम रखा था? बॉम्बे बाया। और फिर ब्रिटिश यानी कि अंग्रेजों आए तो उसका नाम चेंज करके क्या रखा? बॉम्बे। नावाडेज क्या नेम है उसका? 1996 उसका नेम क्या पर, क्या पड़ा? तो मुंबई। ये थी मुंबई की हिस्ट्री। मुंबई की हिस्ट्री सेवन आइसलैंड है। किस किस का शासन था? फर्स्ट तो ब्रिटिश बुद्ध बुद्ध के बुद्ध सम्राट अशोक का था, बाद में पोर्टुगीज, बाद में ब्रिटिश और then British British और नावाडेज उसका नाम क्या है? मुंबई। नाउ नेक्स्ट लेक्चर में ट्रेंड एंड कॉमर्शियल देखेंगे।